Yo what's up guys this is Dumbster and आज मैं आपको COD Black Ops Cold War की स्टोरी एक्सप्लेन करूंगा। सो इसी के साथ let's get started. COD Black Ops Cold War की टाइमलाइन 1981 की है, black ops 1 के इवेंट के बाद, जहां CIA SAD SOG operative Russell Adler, Alex Mason और फ्रैंक वुड तीनों एम्स्टर्डम जाते हैं, जहां इन्हें दो ईरानियन टेररिस्ट कसीम जावेदी और अराश का दीवार को पकड़ना था। एंड कसीम जावेदी को कैप्चर करते उन्हें अराश की लोकेशन मिलती है, जहां अराश टर्की के एक एयरफील्ड में होता है। एंड मेसन का शॉट मिस होते वो वहां से भाग ही रहा था कि मेसन आरसी कार से प्लेन को डिस्ट्रॉय कर देता है। अब अराश को पकड़ते वो रिवील करते हैं कि Perseus जिंदा है। एज 1979 में ईरान और यूएस के बीच में एक डिप्लोमेट स्टैंड ऑफ हुआ था, जहां ईरानियन स्टूडेंट्स ने 52 अमेरिकन डिप्लोमेट्स और सिटीजन्स को हॉस्टेज बनाकर रखा था। एंड ये काम Perseus ही कराता है। 1943 लॉस अल्मोस से एक सीक्रेट डिटेल प्रोजेक्ट चुराया गया था, जो कि the Manhattan project या कह लो पहला एटॉमिक बॉम्ब का प्रोजेक्ट था, और इसको और कोई नहीं Perseus ने ही चुराया था। Perseus ने 1968 में यूएस और वियतनाम वॉर में भी यूएस के न्यूक्लियर बॉम्ब्स को चुराया था। एंड करेंटली Perseus सबसे बड़ा थ्रेट है, जो कि पूरे वेस्ट को अपनी आंखों से खत्म होते हुए देखना चाहता है। एंड करेंटली Perseus के जो सबसे करीब आया है वो एडलर ही है, जिसके बाद CIA एक मीटिंग में यूएस प्रेसिडेंट रोनाल्ड रीगन एक black ops ऑपरेशन ऑथराइज कराता है टू न्यूट्रलाइज Perseus. अब एडलर की टीम, जिसमें CIA operative Lawrence Sims, American born Mossad operative Elazar Lazar Osley और M one six intelligence officer Helen Park, ये सब मेसन और वुड्स की हेल्प से Perseus को ढूंढते हैं। ऑल्सो इस टीम में एक और मेंबर है बेल, जो कि एडलर और सिम्स के साथ वियतनाम वॉर में मैकवी एसओजी में था। एंड एडलर बेल को अपनी वियतनाम वॉर की मेमोरीज को रिकॉल करने को बोलता है, जिससे इन्हें Perseus से रिलेटेड इंटेल मिले। एंड यहाँ नाम आता है एंटोन वोल्कोव का, एक रशियन माफिया बॉस और आर्म्स डीलर, जो कि Perseus को इंटेल और गन्स एंड एम्यूनिशन सप्लाई करता है। अब ये लोग ईस्ट बर्लिन जाते हैं, जहां ये वोल्कोव के इन्फॉर्मर क्रॉस को कैप्चर करने की कोशिश में होते हैं। बेल CIA कॉन्टैक्ट ग्रेटा की हेल्प से क्रॉस की फाइल्स में ट्रैकर लगा तो देता है, बट क्रॉस इनसे एक स्टेप आगे रहा है। ग्रेटा और बाद में बेल दोनों को कैप्चर कर लेता है। अब क्रॉस इन्हें वोल्कोव के पास लाता है to hand over them and Volkov Bell को मारे उससे पहले एडलर की टीम बेल को बचाने आ जाती है। अब वोल्कोव को कैप्चर कर उससे इंटेल निकलवाते इन्हें एक सीक्रेट सोवियत बेस के बारे में पता चलता है, जो कि यूक्रेन में है। एंड टीम स्प्लिट हो इस बेस को इन्फिल्ट्रेट करती है, रिवीलिंग कि ये बेस एक स्पेटनेस ट्रेनिंग फैसिलिटी भी है। एंड यहाँ से इंटेल लेते इन्हें पता चलता है कि Perseus ने अमेरिकन प्रोग्राम ग्रीन लाइट को सैबोटाज कर रखा है। एंड ये प्रोग्राम हडसन के अंडर था और हडसन से बात करते वो रिवील करता है कि 1958 में प्रेसिडेंट आइजनहावर को पता था कि एक न एक दिन सोवियत यूरोप को इन्वेड करके कब्जा कर ही लेगा और उनका उस टाइम काउंटर अटैक करना काफी रिस्की और लेट भी साबित होगा, इसलिए वो पॉपुलर यूरोपियन सिटीज में न्यूट्रॉन बॉम्ब्स लगा देता है to fight back Soviets. And इस ऑपरेशन या प्रोग्राम को ग्रीन लाइट नाम दिया था। बट ये ग्रीन लाइट के बॉम्ब्स की लिस्ट Perseus के हाथ लगते वो कभी भी इन बॉम्ब्स को डेटोनेट कर सकता है। एंड ये बॉम्ब्स यूएसए के होने के कारण यूएसए एक वर्ल्ड एनिमी साबित होगा। अब स्पेटनेस ट्रेनिंग बेस से इंटेल मिलता है कि Perseus कोई ऑपरेशन रन कर रहा है इन माउंट यामंटाओ और मेसन एंड वुड्स दोनों वहां जा इस बेस को इन्फिल्ट्रेट करते हैं, थिंकिंग कि इन्हें ऑपरेशन ग्रीन लाइट को रन करने वाले स्लीपर एजेंट्स की लिस्ट मिल जाएगी। बट यहाँ पहुँचते उन्हें पता चलता है कि Perseus ने यहाँ से डेटा पहले ही इरेज कर दिया था। अब इनके पास एक ही ऑप्शन है टू इन्फिल्ट्रेट केजीबी हेडक्वार्टर्स, जिससे वो इस लिस्ट को रिट्रीव कर सके। एडलर अपने मोल केजीबी का हेड सिक्योरिटी दिमित्री बेलिकोव की मदद से इस हेडक्वार्टर को इन्फिल्ट्रेट करता है। एंड यहाँ हमें क्रिवचेंको और इमरान ज़कीव भी मिलते हैं, जिसमें से पहले बेलिकोव क्रिवचेंको को केजीबी का मोल बना उसे फंसा देता है और साकिब के साथ हुआ एनकाउंटर कोई गेम को चेंज नहीं करता। एंड इसके बाद एडलर और बेल दोनों स्लीपर एजेंट्स का कैशे ले वहां से एस्केप करते हैं। अब उस कैशे से मिली इन्फॉर्मेशन से टीम को पता चलता है कि Theodore Hastings green light programme का साइंटिस्ट Perseus का स्लीपर एजेंट है एंड ये करेंटली क्यूबा में है with the help of Fidel Castro. अब टीम क्यूबा को रेड करती है एंड वहां उन्हें पता चलता है कि अब Perseus के पास सारे न्यूट्रॉन बॉम्ब्स के डेटोनेशन कोड्स हैं, मतलब वो पूरे यूरोप को खत्म कर पूरा इल्जाम यूएस पे डाल सकता है। अब यहाँ से निकलते पूरी टीम पिन डाउन हो जाती है और यही एनिमी की आरपीजी बेल लिली और लजार को हिट करती है, जिसमें बेल के पास दो ही ऑप्शंस बचते हैं, या तो वो लिली को बचाए या फिर लजार को। एंड यहाँ स्टोरी में कोई चेंज नहीं होता। आप टीम के वहां से एस्केप करते बेल काफी इंजर्ड हो रखा होता है एंड एडलर उसे ड्रग्स दे उसकी मेमोरीज को प्रेस करता है by telling his Vietnam war story. But यहाँ बेल एडलर को रेसिस्ट करते उसे उसकी सारी मेमोरीज वापस आ जाती है, रिवीलिंग की बेल Perseus का ही आदमी था जिसे आरास ने जेलेसी में आके मरवा दिया था। एंड एडलर को बेल मिलते उसने प्रोजेक्ट एम के अल्ट्रा का यूज कर उसका ब्रेन वॉश किया, believing him that they were his comrades. अब इस गेम की मल्टीपल एंडिंग्स है। पहला जो कि कैनन बट बैड एंडिंग है, जिसमें एडलर के बेल से Perseus की लोकेशन पूछने पर Perseus सोलोवेट्स्की आइलैंड्स में है ये रिवील करता है। एंड यहाँ ये लोग फुल अटैक कर ऑपरेशन ग्रीन लाइट के सिग्नल्स का ट्रांसमीटर तोड़ Perseus के प्लान को रोक देते हैं एंड Perseus भी वहां से भाग कहीं छुपने चले जाता है। और एंड में एडलर बेल को कन्वर्सेशन के लिए बाहर ला उसे एलिमिनेट करने वाला होता है to cut all loose ends. And दोनों के अपनी गन्स को ड्रॉ करते हमें बस गोली चलने की आवाज आती है बट कुछ दिखाई नहीं देता। But I am pretty sure कि बेल मर ही गया होगा, एज एक C I S A D S O G operative कैसे ही कोई बुलेट मिस कर सकता है। और अगर बात करें good but non canon ending की, तो उसमें बेल अपनी नेशन से ईमानदार है, पूरी टीम को डूगा रडार अरे लाता है Perseus की लोकेशन से मीलों दूर। एंड जब तक सबको समझ में आता है कि बेल ने उन्हें बिट्रे किया तब तक काफी लेट हो जाता है। अब या तो एडलर बेल को मार देगा वरना बेल सोवियत्स को सिग्नल दे, सोवियत्स एडलर की टीम पर अटैक कर देंगे एंड बेल वुड्स मेसन एक एक करके सबको मारता है और एंड में वो एडलर को भी खत्म कर देता है। लेटर ऑन रिवील होता है कि उन सोवियत्स में से एक Perseus ही था जो कि बेल को ऑप्शन देता है to order detonation of nukes and Bell के ऑर्डर देते पूरा यूरोप तबाह हो जाता है और प्रेसिडेंट रीगन और वाइस प्रेसिडेंट बुश को कहीं और ट्रांसफर कर US government operation green light के सारे प्रूफ्स को मिटा देती है। बट Perseus उनसे एक स्टेप आगे रहे, वो ऑपरेशन ग्रीन लाइट के डॉक्यूमेंट्स को लीक कर देता है, जिससे यूएस गवर्नमेंट को पूरे ग्लोब से कॉल आ रहे होते हैं एंड यही इस गेम का एंड होता है। अब एक और बात, Perseus ने एक लाइन बोली थी,
And to think, after all this time, they still believe I'm Perseus.
<laughs> As if Perseus could ever be an individual working alone.
जिसमें रिवील हुआ कि यूएस को लग रहा था कि Perseus कोई इंडिविजुअल बंदा है जो कि सोवियट्स को ऑर्डर दे रहा है। बट आई थिंक कि Perseus is just like Reznov in BO1 because Bell अपने फ्लैशबैक में Perseus को Perseus का ही नाम ऐसे बोलते हुए देखता है जैसे वो कोई और हो।
It is the moral duty of Perseus to act when they will not.
तो हो सकता है कि जस्ट लाइक रेजनोव Perseus एक ऐसा आदमी हो जो कि लोगों के सिर्फ ब्रेन में एग्जिस्ट करता हो। वैसे भी सोवियट्स का वॉर कोटा में ब्रेन वॉश करना एक सक्सेसफुल प्लान था एंड इसलिए Perseus ने एंड में हमें न्यूक के ऑर्डर्स देने को बोला, एज वो खुद दे नहीं सकता और कैनन एंडिंग में तो हमें Perseus मिला ही नहीं। खैर इससे रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा जिसे आप आराम से पढ़ पाओगे। और मैंने कैनन एंडिंग को बैड एंडिंग इसलिए बोला एज मैं खुद बीइंग अ पेट्रियोटिक बंदा अपनी खुद की कंट्री से ईमानदार रहना चाहूंगा, ना कि किसी दूसरी कंट्री की मदद करके खुद ही एंड में मर जाओ। खैर ये तो मेरी आइडियोलॉजी थी, बट आप इस गेम की एंडिंग से रिलेटेड कमेंट्स में लिख सकते हो, मैं उन्हें जरूर पढ़ूंगा। एंड ऑफ कोर्स इस वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगी है तो लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो और फ्यूचर वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलना। और अब इसी के साथ मैं मिलूंगा आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep gaming, bye bye, see you.